microsoft excel को सीखने की आज की इस वीडियो में हम लोग टेक्स्ट के साइज को चेंज करने के बारे में सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब सीखना शुरू करते हैं। इस सिस्टम में एक्सेल का 2013 वर्जन है और इसके अंदर अगर हम किसी भी सेल में कुछ भी टाइप करते हैं तो उस टेक्स्ट का पहले से डिफाइंड एक साइज होता है। एक्सेल में टेक्स्ट को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम डिफरेंट टेक्स्ट साइज का यूज़ कर सकते हैं और अपनी नीड के अकॉर्डिंग टेक्स्ट के साइज को चेंज भी कर सकते हैं। एक्सेल में टेक्स्ट के साइज को चेंज करने के लिए सबसे पहले तो हमें उस सेल को सिलेक्ट कर लेना है जिस भी सेल के टेक्स्ट के साइज को हम चेंज करना चाहते हैं। सेल को सिलेक्ट करने के बाद हमें पॉइंटर को font group के अंदर यहाँ पर ले जाना है। जैसे ही हम पॉइंटर को इस ऑप्शन के ऊपर ले जाते हैं, वैसे ही यहाँ पर नीचे एक मैसेज भी डिस्प्ले हो जाता है, जिससे हमें ये पता चल जाता है कि इस ऑप्शन का क्या यूज है। इस पे लिखा है Font Size और Font Size के नीचे लिखा है change the size of your text, जिसका मतलब है कि इस ऑप्शन का यूज करके हम टेक्स्ट के साइज को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अभी डिफॉल्ट टेक्स्ट साइज शो हो रहा है जो कि 11 है। सिलेक्टेड सेल के टेक्स्ट साइज को चेंज करने के लिए हमें पॉइंटर को 11 के आगे इस डाउन एरो पे ले जाना है और यहाँ पर एक क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर टेक्स्ट के साइज के लिए एक ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से हम लोग कोई भी नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं। नंबर को सिलेक्ट करने के लिए हमें पॉइंटर को उस नंबर पे ले जाना है जिस भी नंबर को हम सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसा कि आप लोग अभी स्क्रीन पर भी देख सकते हो कि जैसे जैसे नंबर इंक्रीज हो रहा है टेक्स्ट का साइज भी इंक्रीज हो रहा है और जैसे जैसे नंबर डिक्रीज हो रहा है टेक्स्ट का साइज भी डिक्रीज हो रहा है। अब क्योंकि मैं इस लिस्ट में से 72 को सिलेक्ट करना चाहता हूं तो उसके लिए मुझे 72 पे एक क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही सिलेक्टेड सेल के टेक्स्ट का साइज इंक्रीज होकर 72 हो जाएगा। अब हम इस टेक्स्ट के साइज को 72 से भी ज्यादा इंक्रीज करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर इस लिस्ट में हाईएस्ट वैल्यू 72 ही शो हो रही है। इससे ज्यादा टेक्स्ट साइज को इंक्रीज करने के लिए हम यहाँ पर कोई भी नंबर टाइप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर 100 टाइप कर लिया है और अब जैसे ही मैं एंटर की को प्रेस करूंगा वैसे ही सिलेक्टेड सेल के टेक्स्ट का साइज और ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। इसी तरह से हम यहाँ पर कोई भी नंबर टाइप कर सकते हैं और फिर एंटर की को प्रेस करके इस टेक्स्ट के साइज को इंक्रीज या फिर डिक्रीज भी कर सकते हैं। लिस्ट के अंदर टेक्स्ट के साइज के लिए जो वैल्यूज हैं उनको हम यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। इस ऑप्शन पे क्लिक करके हम टेक्स्ट के साइज को इंक्रीज कर सकते हैं और इस ऑप्शन पे क्लिक करके हम टेक्स्ट के साइज को डिक्रीज कर सकते हैं।
अभी तक हमने सिंगल सेल के टेक्स्ट के साइज को ही चेंज किया है, लेकिन सेम इसी तरह से हम लोग मल्टीपल सेल्स को सिलेक्ट करके सभी सिलेक्टेड सेल्स के साइज को एक साथ भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने एक्सेल में टेक्स्ट के साइज को चेंज करने के बारे में सीखा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछें। microsoft excel से रिलेटेड हम आपके लिए और भी वीडियोस लाते रहेंगे। धन्यवाद।